नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UPSSSC Junior Assistant की कंप्यूटर क्लास को। जैसा कि आपको पता है आपकी क्लासेस हो रही हैं, इसकी प्लेलिस्ट सेपरेट बनी हुई है। यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं स्प्रेडशीट की, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के बारे में हम बात करेंगे। आप में से कई लोगों ने इस टॉपिक को पढ़ लिया होगा। मैं डेली आपको रेगुलर टारगेट देती हूँ, वहां पर मैंने आपसे बोला था आप स्प्रेडशीट को पढ़ लो, तो जो लोग डेली टारगेट को अचीव करते होंगे उन्होंने जरूर स्प्रेडशीट पढ़ लिया होगा। तो आज यहाँ पे आपका क्विक रिवीजन हो जाएगा। मैं बताऊंगी किस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं, और जो देखो नहीं पढ़ रहे हो, मैं बार-बार कहती हूँ पढ़ाई शुरू कर दो, मौका बहुत अच्छा है, इससे अच्छा मौका आपको तैयारी का नहीं मिलने वाला है। दूसरी चीज दोस्तों, ये स्प्रेडशीट टॉपिक हुआ आपका, हार्डवेयर सॉफ्टवेयर हुआ, मैं बार-बार बोल रही हूँ इसको आपने कहीं ना कहीं अपनी अन्य परीक्षाओं में जरूर पढ़ा होगा, चाहे लूसेंट से या फिर अरिहंत से आपने इस टॉपिक को जरूर कवर किया होगा। जो आपके नए टॉपिक है जैसे बिग डेटा प्रोसेसिंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, ये सब मैं सेपरेट पढ़ा ही रही हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा जरूर कर लेना। वीडियो पसंद आती है, अच्छी लगती है तो प्लीज जरूर बताना कमेंट सेक्शन में कि अच्छी लग रही है, और समझ में आ जाए तो भी बताना, नहीं समझ में आए तो भी बताना। हम लोग फटाफट से बिना देर किए हुए शुरू कर लेते हैं क्लास को। आज हम पढ़ने जा रहे हैं स्प्रेडशीट या फिर आपका एमएस एक्सेल, ठीक है। पहले बता दूं कि प्रीवियस ईयर में क्या आया था। मैंने बार-बार आपसे बोला है कि आप कुछ भी करने से पहले प्रीवियस ईयर को देख लेना। तो प्रीवियस ईयर अगर आपको चाहिए, टेलीग्राम जो ग्रुप है आपका वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हो उसको और देख सकते हो पिछले साल क्या पूछा गया था। एक्सेल में दोस्तों क्वेश्चन आया था, which function removes non printable character from the given text. कौन सा जो फंक्शन है एक्सेल में, एमएस एक्सेल में पूछा गया था, which function in MS Excel वो रिमूव कर देता है नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर को। तो उसका ऑप्शन क्या था दोस्तों, उसका ऑप्शन था आपका क्लीन फंक्शन, ठीक है। <clears throat> क्लीन फंक्शन जो है वो क्या करता है आपका नॉन रिमूवेबल जो नॉन आपके प्रिंटेबल कैरेक्टर है उनको रिमूव कर देता है। तो यानी कि आपको देख के बाद चलना चाहिए था, साफ कर देगा, क्लीन फंक्शन साफ कर देगा। तो यहां पर हम इस तरह के सारे फंक्शंस की बात करेंगे। प्लस देखो ये ऐसा क्वेश्चन आता है कई बार एग्जाम्स में, आपने देखा होगा अन्य परीक्षाओं में तो ऐसे लिखा होता है इसमें सेल्स की कुल संख्या कितनी है, लेकिन ये सब क्वेश्चन मैं तब कराऊंगी जब मैं आपको ये समझा लूंगी क्या होता है और सेल्स बता दूंगी क्या होता है, तब हम इस क्वेश्चन पे आएंगे। ये भी क्वेश्चन आपका आता है कई बार एग्जाम्स में, ये क्या मतलब है मैं बताऊंगी आपको अभी, लेकिन इसके लिए मैं बता दिया सेल्स क्या होते हैं, रो क्या है, ये सब समझा दूंगी आपको एक्सेल शीट से, तब हम लोग यहाँ वापस पे आएंगे, ठीक है। चलो फटाफट से हम लोग पहले आप <clears throat> ये देख लेते हैं। ये क्या दिख रहा है आपको, ये आपका स्प्रेडशीट होता है। स्प्रेडशीट यानी कि जिसमें टेबल बनी हो। देखो ये टेबल दिख रही है आपको, ये सब टेबल है ना पूरी आपकी, ये टेबल होती है। तो ये जो टेबल होती है इसे आप क्या बोलते हो, स्प्रेडशीट। टेबल में हमेशा क्या होगा, देखो रो होगी और कॉलम होता है। कॉलम क्या होते हैं बताओ, ये जो होते हैं वर्टिकल वाले, ये क्या है आपके ये दोस्तों आपके कॉलम होते हैं और ये क्या है हॉरिजॉन्टल आपके, ये आपके होते हैं रो। तो ये मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा, जहां भी रो और कॉलम होती है वो चीज क्या होती है, हमेशा टेबल होती है। <clears throat> और इसका यूज क्यों करते हैं, देखो इसका यूज आप करते हो, मान लो आपको किसी जगह डेटा एंट्री करनी है, ढेर सारे बच्चों के हैं नाम आपको यहाँ लिखने हैं और उनके ढेर सारे मार्क्स लिखने हैं, मैथ्स में, केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, तो उस सब के लिए आप क्या करते हो, उन सब के लिए आप एक्सेल शीट का यूज करते हो। एक्सेल शीट में बना के आप आसानी से, इसमें बहुत चीज़ें होती हैं, जैसे आपको सम करना है, आपको एवरेज करना है, मैक्सिमम निकालना है, मिनिमम निकालना है, रिपीट करानी है चीज़ों को, वो सब यहाँ ऑटोमेटिकली फंक्शन दिए होते हैं। आप एंट्री कर लो डेटा की और उसके बाद उसको करते रहो। तो ये बहुत आसान होता है और ढेर सारे डेटा को एक साथ अगर आपको कहीं भी लिखना है, हमेशा रखना अपने पास फ्यूचर के लिए भी, तो आप जनरली स्प्रेडशीट का प्रयोग करते हो। अब एक बार डेफिनेशन देख लो क्या लिखी हुई है। स्प्रेडशीट एक बहुत बड़ी शीट होती है जिसमें आंकड़े और सूचना पंक्तियों और कॉलमों में व्यवस्थित होती है। इस प्रकार के स्प्रेडशीट कार्यक्रम उपलब्ध होते हैं। कुछ पेटेंट होते हैं जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। <clears throat> मैंने आपको बताया कुछ जो आपकी स्प्रेडशीट होती है वो क्या होती है, पेटेंट होती है। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वाले जब बनाएंगे तो वो आपको पैसे देके मिलता है, तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है आपका, लोटस 123 है। कुछ क्या होते हैं, निःशुल्क होते हैं, जैसे ग्नोम ऑफिस स्प्रेडशीट, जियोन्यूमेरिक के ऑफिस के स्प्रेड, ओपन ऑफिस, ORG, ये सब क्या है आपकी, ये सब आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाती है। इन्हें आप क्या बोलते हो, स्प्रेडशीट को आप वर्कशीट बोलते हो। वर्कशीट क्या, जो ये आपकी काम करने वाली जगह है उसको आप क्या बोलते हो, वर्कशीट। इसी पे तो काम करते हो, इसे आप वर्कशीट बोलते हो, ठीक। <clears throat> पंक्ति और कॉलम मैंने बता दिया आपको। स्प्रेडशीट में सबसे ज्यादा जरूरी क्या चीज है, रो और कॉलम में आपका डिवि-, पूरा डिवीजन होगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं। स्प्रेडशीट हमारी बड़ी संख्या में संख्यात्मक सूचना को तत्काल रिकॉर्ड करने, उसे प्रबंधित करने और कई प्रकार से अन्य के साथ बांटने में सहायता करती है। एमएस एक्सेल जो एमएस ऑफिस का अभिन्न अंग है, उसमें ये सभी विशेषताएं हैं, इसीलिए हमने इसे स्प्रेडशीट कार्यक्रम के रूप में लिया हुआ है। समझ में आ गई बात? मतलब स्प्रेडशीट बात तो कर रही है पूरी शीट की, जहां आपको डेटा पूरा मैनेज करना है, प्रोसेस करना है, लेकिन हम जनरली किसका यूज करते हैं, एमएस एक्सेल का, क्योंकि एमएस एक्सेल में क्या होता है, ये सारी सुविधाएं जो भी आपको करना है, आपको अरेंज करना है, ऊपर से नीचे ऑर्डर में कुछ लिखना है, कुछ भी करना है, कितनी बड़ी संख्या हो, आप खाली आपको कमांड बताऊंगी, कमांड लगाओगे, सारी चीजें आपकी ऑटोमेटिकली हो जाएंगी। तो आपका काम जो बहुत लंबा काम आपका आपको करना था मैनुअल, वो एक्सेल की सहायता से आप फटाफट कर लोगे। तो स्प्रेडशीट समझ में आ गया होगा I hope. अब ये देख लो बहुत अच्छे से, ये क्या क्या है देखो। ये जो आपका ऊपर बना होता है ना आइकन, देखा होगा आपने, अंडू का, सेव करने का, उसे क्या बोलते हो आप, क्विक एक्सेस टूल बार, ठीक है। यहां पे जो भी नाम लिखा होगा ये आपका क्या होगा, हमेशा टाइटल बार होगा, कोई भी नाम आप जो लिखना चाहो, कुछ नहीं लिखोगे तो सिंपल वर्कशीट आएगी आपकी शीट वन, आप चाहो तो जो नाम चाहो वो नाम दे दो, ठीक है। यहाँ पे जो बटन माइनस वाला होता है मिनिमाइज बटन, बड़ा वाला बटन मैक्सिमाइज बटन, ये आपको पता है क्लोज का होता है। अब हम अगर बात कर लें तो ये जो पूरी चीजें ब्लू कलर में दिखती हैं आपको, दिख रही ना ये सब पूरी, इसको क्या बोलते हैं, इसको आप रिबन बोलते हो, रिबन। ये जरूर याद रखना, कई बार एग्जाम में पूछ लिया आता आपसे कि ये वाली चीज किस उसमें लोकेटेड है, आपको पता होना चाहिए वो रिबन में आती है। तो ये आपका किस में है, रिबन में है। ये क्या है, एफ एक्स के बराबर में, ये दोस्तों आपका फॉर्मूला बार है। फॉर्मूला बार में क्या करते हो आप, फॉर्मूले लिखते हो, और फॉर्मूले लिखने के लिए एक्सेल में हमेशा ध्यान रखना इक्वल्स का साइन लगाते हैं। जैसे मान लो आपको सम करना है तो आप लिखोगे इक्वल्स, कमांड में क्या लिखोगे सम, सम किसका करना है B one is to A three, किसी भी चीज का जिसका करना हो तो आपने ये वो लिख दिया, ठीक है, B one is to A three, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा। अगर आपको एवरेज निकालना है तो आप एवरेज कमांड दोगे, मिनिमम निकालना है मिनिमम कमांड दोगे, मैक्सिमम निकालना है तो मैक्सिमम लिखोगे, ठीक है। जो भी निकालना होता है वो आप ऐसे ब्रैकेट में लिखते हो, लेकिन हमेशा क्या लगाते हो, फॉर्मूले में हमेशा इक्वल्स का साइन होगा, बिना इक्वल्स के साइन के कोई फॉर्मूला बार आपका नहीं काम करेगा, ठीक। तो ये आपका जो स्पेस है ये फॉर्मूला बार है। ये क्या चीज होती है, ये पूरी चीज आपकी दोस्तों सेल कहलाती है। सेल का मतलब ये क्या है, फिफ्थ रो है, सी आपका कॉलम है। एक चीज समझ जाओ बहुत अच्छे से, जो कॉलम होता है वो किससे लिखा होता है, सब दिख रहा होगा A B C D E F. Column हमेशा दोस्तों आपका किससे लिखता है, कॉलम हमेशा अल्फाबेट से लिखता है, ठीक है। कॉलम किससे लिखा जाता है, अल्फाबेट से। रोज किससे लिखी जाती हैं आपकी, रोज दिख रहे हैं आपको नंबर्स में लिखे जाते हैं। अब मैं बोलूं आपसे एड्रेस कैसे लिखा जाता है, एड्रेस के बिना कैसे काम करोगे, आपको किसको ऐड करना है वो आपने एड्रेस से बताया। तो एड्रेस कैसे लिखते हैं बिल्कुल अच्छे से समझ लो, अभी आगे क्वेश्चन भी आपसे करवाऊंगी इसके। एड्रेस जो होता है उसमें हमेशा पहले कॉलम लिखोगे फिर रो लिखोगे। यानी कि अगर मैं आपसे कहूं इस सेल का, इस सेल का क्या एड्रेस है, सेल यानी कि दोनों का इंटरसेक्शन, तो इस सेल का क्या एड्रेस है आप क्या लिखोगे, सी फाइव। पहले आपको क्या लिखना है, कॉलम, फिर आपको क्या लिखना है, रो। तो ये क्या हो जाएगा एड्रेस इसका दोस्तों, सी फाइव। मैं पूछूं इसका क्या है, इसका बताना जो क्लियर दिखे आपको, कौन सा दिख रहा है, ये क्लियर दिख रहा है, बताओ इसका क्या है, इसका एड्रेस देखो ये ई में दिख रहा है और ई के बाद किस रो में है, सेवन में, तो इसका एड्रेस क्या हो जाएगा, इसका एड्रेस हो जाएगा ई सेवन। क्लियर, क्लियर हो गया ना। अब वैसे मैंने यहाँ लिखा था सम किसका करना है, बी वन और ए थ्री का, तो बी वन का मतलब क्या हो जाएगा, ये वाला, मान लो यहाँ लिखा होता फाइव, बी वन और ए थ्री, ए थ्री का मतलब ये वाला, इन दोनों में जो नंबर होगा उनका सम करना होगा। ठीक, समझ में आ रही है आपको बात ना, कैसे लिखते हैं एड्रेस और कैसे नंबर देखता है उसका कंप्यूटर आपका, ये बहुत जरूरी चीज है आपके एग्जाम के लिए।
ये आपका टैब है, होम इंसर्ट जो भी लिखा हुआ है, और ये आपकी वर्कशीट है। अगर आपसे कई बार क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बाय डिफॉल्ट माइक्रोसॉफ्ट जब शीट आप ओपन करते हो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, एक्सेल तो एक साथ कितनी शीट निकलती है, तो हमेशा बताना इसका आंसर दोस्तों कितना होता है, तीन। बाय डिफॉल्ट हमेशा जब आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन करोगे हमेशा बाय डिफॉल्ट तीन ऑटोमेटिकली अपने साथ खुल जाती हैं, sheet one, sheet two, sheet three. At a time आप एक पे काम कर रहे होते हो लेकिन तीन खुल जाती है, और जितनी शीट आप चाहो एक साथ खोल सकते हो। वहां ऑप्शन होता है प्लस, ये देखो दिख रहा है छोटा सा, यही ऑप्शन होता है, इसको आप क्लिक करते जाओगे जितनी चाहो उतनी शीट आपकी ओपन हो जाएंगी। तो कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया आपसे, माइक्रोसॉफ्ट बाय डिफॉल्ट कितनी शीट एक साथ ओपन करता है, तो आप बताओगे थ्री ओपन करता है, ठीक है, हमेशा बाय डिफॉल्ट थ्री ओपन करेगा। ये नीचे आपको दिख रहा होगा, ये आपका हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार है, ये आपका वर्टिकल स्क्रॉल बार है। क्लियर हो गई सारी चीजें? कुछ अगर डाउट हो तो प्लीज बार बार कह रही हूँ कमेंट सेक्शन में बताना, बहुत इंपॉर्टेंट है और आपकी लगभग कंप्यूटर किसी, किसी जगह आएगा। एक्सेल में इससे ज्यादा नहीं पूछा जाएगा जितना मैं आपको बताने वाली हूँ, इससे ज्यादा नहीं आएगा। ये देख लो, फिर मैंने आपको और क्लियर से दिखा दिया अच्छे से। ये क्या है आपका टाइटल बार, ये आपका फॉर्मूला बार। कैसे लिखोगे? हमेशा इक्वल्स के साथ लिखोगे। ये आपका पूरा टूल बार है, ये आपका नेम बॉक्स है। नेम बॉक्स कैसे, देखो ये, ये वाली सेल का नाम है। सेल का नाम मैंने कैसे बताया लिखोगे, पहले कॉलम, कॉलम हमेशा अल्फाबेट में, फिर रो। तो क्या है ये आपकी ए वन। एक्टिव सेल कौन सी है? ए वन है। एक्टिव सेल का मतलब जहां आप जिस समय एंटर कर रहे हो। अगर एक्सेल पे काम किया है तो बढ़िया, नहीं किया है एक बार एक्सेल खोल के जरूर देख लेना कंप्यूटर पे जहां भी जाना कभी, हमेशा एक्सेल देख लेना कि जब काम कर रहे हो तो जिस पे क्लिक कर रहे हो तो वही ऐसे येलो चल रहा होता है, उसके बगल में जाओगे तो वो हो जाएगा। तो वही आपकी क्या होती है, एक्टिव सेल होती है। ये मैं बता चुकी हूँ आपकी क्या है, रो है नंबर्स में, और ये आपकी कॉलम है, देखो अल्फाबेट में, ठीक है। और आपके क्या है, ये नेविगेशन बटन है। मैंने कहा है बाय डिफॉल्ट कितनी खुलती है शीट आपकी, तीन, शीट वन, शीट टू और शीट थ्री। और इससे आप क्लिक कर सकते जितने भी चाहो उतने आप क्या कर सकते हो, शीट को ओपन कर सकते हो। मोटी मोटी मैंने आपको काफी चीजें बता दी। एक चीज और सुन लो, ये दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है ये वाला साइन, ये साइन दोस्तों रैप का होता है, W R A P. Wrap का मतलब क्या होता है? अब मैं आपसे कहती हूँ गिफ्ट रैप कर दो, यानी कि गिफ्ट को क्या कर दो आप, मोड़ के रख दो किसी चीज के अंदर। तो रैप भी ऐसे ही होता है। मान लो आपका कोई सेंटेंस बड़ा है, ठीक है, आपने लिख दिया लेजी डॉग इन, इतना आपने लिख दिया, तो ये क्या होगा, बड़े में आ जाएगा। तो आप इसको बड़े में नहीं चाहते हो, आप चाहते हो कि एक ही रो में रहे, सॉरी एक ही कॉलम में रहे, तो आप क्या करोगे, इसी को क्लिक कर दोगे रैप, तो ये कैसे लिख जाएगा, ये ऐसे इसी में लिख जाएगा लेजी डॉग इन। समझ गए बात आप? तब रैप यूज करते हैं जब आपको एक ही उसमें लेना हो, रैप कर लेते हैं, उसी में आ जाता है, बाहर नहीं फैलता है वो, ठीक है, बिना किसी चीज का चेंज किए हुए। ये मैं इसलिए बता रही हूँ, ये सब चीजें अभी आगे आपको दिखेंगी इसमें। <clears throat> ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन पूछा जाए आपसे, एक्सेल का एक्सटेंशन कौन सा होता है, तो क्या होता है? डॉट एक्स एल एस। जैसे कि आपसे पूछा जाता है पावर पॉइंट का एक्सटेंशन क्या है, तो आप क्या बताते हो? डॉट पीपीटी। ऐसे ही अगर एक्स, एक्स, इसका पूछा जाए माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का एक्सटेंशन, तो क्या है? डॉट एक्स एल एस। अब मुझे क्वेश्चन पूछा आपसे, एड्रेस बताना है सेल का जो ट्वेंटियथ कॉलम पे है और थर्टीएथ रो पे है, तो क्या ऑप्शन होगा बताओ? मैंने आपको बता दिया है, जो सेल होती है वो किस में होती है हमेशा? बिल्कुल सही, सेल आपकी अल्फाबेट में होती है और अल्फाबेट में ट्वेंटी क्या होता है? टी होता है। और कॉलम किस में रहती है? नंबर में ही रहता है। तो क्या हो जाएगा इसका? पहले कॉलम फिर रो, यानी ये एड्रेस हो जाएगा टी थर्टी, ऑप्शन आपका टू। समझ में आ गया? बहुत आसान सा है, बार बार कह रही हूँ जितना एक्सेल पढ़ाऊंगी इससे ज्यादा नहीं आएगा। एक्सेल क्या, मैं जितनी चीजें पढ़ा रही हूँ उतना पढ़ के जाओगे तो कंप्यूटर में पंद्रह तो आसानी से आ जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जितना मैं पढ़ा रही हूँ उतना डीप में अच्छे से पढ़ते हुए चलना, उससे मत भगना। आगे देख लो, यहाँ पे वही चीजें मैंने लिखी है पहले के बारे में। अभी ये पहले का चल रहा है, माइक्रोसॉफ्ट आपका दो हज़ार सात वाला वर्जन चल रहा है, नया नहीं चल रहा है। तो पहले इसमें देख लो, प्रत्येक वर्कबुक में कितना होता है दोस्तों? प्रत्येक वर्कबुक में दो सौ पचपन वर्कशीट होती थी। कितनी होती थी? दो सौ पचपन वर्कशीट होती थी, लेकिन डिफॉल्ट के कारण एक बार में सिर्फ तीन दिखाई पड़ती थी। ठीक है, अब देख लो पंक्तियां, कॉलम और सेल के बारे में हम बात कर लें अगर, तो एक्सेल में कुल कितनी पंक्तियां हैं? पंक्तियां यानी कि आपकी रो कितनी है, तो रो कितनी है दोस्तों? पैंसठ हजार पांच सौ छत्तीस रो थी और कॉलम कितने थे? दो सौ छप्पन कॉलम थे। समझ गए बात आप? ये अभी मैं बात जो आपको बता रही हूँ डेटा है दोस्तों दो हज़ार सात तक का है, अभी अपडेटेड हो गया है। अब आपको और ज्यादा चाहिए है ना, तो अभी और ज्यादा हो गया है। अभी एक्सेल में जो रोज और कॉलम है बहुत ज्यादा हो चुके हैं। कितने मैं बताती हूँ अभी आपको। ये हो गया, इससे ज्यादा आपको कुछ जानने की जरूरत नहीं है। हाँ, जो मैंने आपको बताया कि जैसे कि रेंज होता है, रेंज क्या होता है देख लो, रेंज होता है दोस्तों आपका कहां से कहां तक आपको लेके चलना, उसे हम रेंज बोलते हैं। जैसे मान लो मैंने कह दिया ए वन से बी थ्री तक, वो वहां तक का क्या हो जाएगा? रेंज हो जाएगा। ठीक है, जैसे यहां लिखा है देखो ए वन से ए टेन, मैं समझा देती हूँ। जैसे लिखा है ना रेंज, रेंज लिखा है क्या ए वन से ए टेन, मैं बता देती हूँ कैसे होगा। यहाँ पे आ जाओ, ए वन से ए टेन तक रेंज बता दी, यानी कि A one, A two, A three, A four, A five, A six, A seven, A eight, A nine, A ten, यहां तक का पूरा जो लोगे वो क्या हो जाएगा आपका रेंज हो जाएगा, पूरी वैल्यू एक साथ वो आपकी रेंज हो जाएगी। क्लियर है? अभी क्वेश्चन कराऊंगी तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। आगे देख लो, 2007 तक मैंने बता दिया आपको, 2007 से देख लो, 2010, 2016, इन सब में क्या हुआ है। अब हमारे पास कितनी रोज हैं देख लो दोस्तों, दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रोज हैं इस समय, सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम हैं। वो डेटा भी याद रखो, दो सौ छप्पन वाला भी, पैंसठ हजार वाला भी, और ये डेटा जरूर याद रखो क्योंकि करंट जो आपका एक्सेल है उसमें इतनी स्पेस हो रही है। तो कितने रोज हैं, दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर रो हैं आपके। कॉलम कितने हैं, सोलह हजार तीन सौ चौरासी कॉलम है उस वाले आपके एक्सेल में जो आप खोलते हो, ठीक है। 2003 वर्जन के साथ देखो मैंने लिखा हुआ है 255 कॉलम थे और पैंसठ हजार पांच सौ छत्तीस रोज है आपकी, ठीक है। अब जो आप, आपको पता है इतना ज्यादा क्राउडेड डेटा है तो आपको इतनी चाहिए ही चाहिए। हाइट कितनी होती है, वैसे तो आप कस्टम कर सकते हो जितनी हाइट चाहो उतनी, लेकिन बाय डिफॉल्ट जो हाइट रहती है वो कितनी रहती है, 12.75 पॉइंट रहती है रो की। कॉलम की विड्थ कितनी है, 8.43 पॉइंट, ठीक है। ये दोनों डेटा भी याद कर लेना क्योंकि पेपर आजकल जान ही रहो कुछ भी बनाया जा रहा है तो पूछा जा सकता है बाय डिफॉल्ट क्या है। हाइट देख लेना और विड्थ देख लेना। आगे देख लो, अब मैंने आपको कुछ शॉर्टकट बताए हैं जो आपसे कई बार पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। अगर आपको करंट रो सेलेक्ट करनी है, यानी कि रो का मतलब रो टू पूरी सेलेक्ट करनी है, ये पूरी रो आपको सेलेक्ट करनी, तो क्या करोगे आप, शिफ्ट प्लस स्पेस बार लगा दोगे। अगर आपको पूरी कॉलम, कॉलम मतलब ए बी सी जो आपके बने होते हैं, अगर आपको ये पूरा क-, इसको सेलेक्ट करना हो, पूरा ए को, तो क्या करोगे आप, control plus space bar, C T R L का साइन होता है ना, C T R L plus space bar. अगर आपको एंटायर वर्कशीट को सेलेक्ट करना है तो क्या करोगे आप, कंट्रोल प्लस ए, ठीक है। कट करना है तो कौन सा कमांड दोगे, कंट्रोल प्लस एक्स। पेस्ट करना है तो कौन सा कमांड दोगे, कंट्रोल प्लस we. Copy करना है तो क्या कमांड दोगे, कंट्रोल प्लस सी दोगे। डिवीजन के लिए आप कौन सा साइन यूज करते हो इसमें, अगर आपको डिवाइड करना हो, मान लो बी वन को आपको डिवाइड करना है किससे, बी टू से, तो आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे equals B one slash B two. अब जो भी वैल्यू आपकी बी वन में होगी बी टू से क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। अगर आपको मल्टीप्लाई करना है तो क्या लगाते हो साइन आप, ये एस्ट्रिक वाला is equals बी वन और ये बी टू। अब मेरे ख्याल से पूरी क्लास समझ में आ रहा होगा बी वन का मतलब क्या है, समझ में आ रहा है ना, क्या है बताओ बी वन का मतलब ए बी, और ये क्या है वन टू, ठीक है। तो बी वन आपकी ये वैल्यू है और बी टू आपकी ये वैल्यू है, ये दोनों सेल, ठीक है। सम, सम में क्या लिखोगे, sum B one is to B three. एक एग्जाम्पल लेके चल रही हूं मैं। एवरेज अगर लिखना है तो आप ये लिख देते हो average B one is to B three, ऐसे ही लिखते हैं हमेशा। सम लेना है तो ऐसे लिखोगे आप, जिसका भी सम लेना है, ये इस टू का साइन लगा के। एवरेज लेना है तो एवरेज, किसी के मिनिमम वैल्यू निकालनी है तो आगे साइन जो लिखोगे वो क्या लिख दोगे, एम आई एन। अगर ऐसे मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो आप क्या लिख दोगे, M A X maximum निकालना हो तो क्या लिख दोगे? M A X, M A X B one is to B two, ठीक है। मान लो मैंने लिख दिया फाइव और सिक्स, तो M, M, M A X लिखते ही क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सिक्स। समझ में आ रहा है सब ना? कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो आगे देख लेते हैं। ये आपका क्या है? ये आपका रेंज मैं बता रही थी, वही रेंज आपको यहाँ समझाई गई है। रेंज क्या है देखो, रेंज देखो, देखो क्या है आपका, यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ आपका, रेंज से तात्पर्य है कि जो जैसे विसर्ग चिन्ह से अलग किए जाते हैं। इसे क्या लिखा है आपका, रेंज जो है लिखा है क्या है, कहाँ पे लिखा है रेंज इसका, B one is to B four लिखा हुआ है ना, B one is to B four, आप ऐसे लिखोगे range B one is to B four, यानी इसमें क्या क्या है, इसमें आपका B one, B two, B three, B four, ये इतना आपका क्या चलेगा, इसमें आएगा B one is to B four में। ये रेंज बता रही हूं मैं आपको। ऐसे ही अगर लिख लो, मान लो A one is to B three लिखा हुआ है, A one is to B three, A one क्या होगा बताओ, ए वन इधर कहीं होगा आपका ए और वन ये वाला होगा, यहां से लेकर कहां तक चलना है, बी थ्री तक। तो इसमें क्या होगा, ए वन से आपका बी थ्री तक, यानी ये पूरा आएगा। ए वन देखो यहां लिखा हुआ ए वन से बी थ्री का मतलब A one, A two, A three, B one, B two और बी थ्री। ये आपकी क्या है, ये सब आपकी रेंज बताई जा रही है। क्लियर है, रेंज बताई जा रही है। अब मैं आपको जरा पहले स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन कराए थे जो मैंने आपको नहीं कराए हैं, ठीक है, पहले वो क्वेश्चन करा देती हूँ आपको, फिर आपको और चीजें बताती हूँ। चलो ये बताओ इसका answer, C seven is to S three में सेल्स की कुल संख्या कितनी है। सी सेवन आपको पता है कहाँ होगा, ए बी सी कहाँ होगा, one two three four five six seven, इस जगह पे आपका क्या होगा, ये वाला जो होगा ये क्या होगा आपका सी सेवन। एच थ्री कहाँ होगा, A B C D E F G और एच। एच थ्री कहाँ पे होगा बताओ, एच थ्री आपका यहाँ पे होगा कहीं। पूछ रहे हैं सेल की संख्या कितनी है, तो कितनी है दोस्तों, दो। इसमें क्या है, C seven is to S three में कितनी है सेल की संख्या आपकी, सिर्फ दो। C seven is to S three में सेल की कुल संख्या कितनी है, सिर्फ दो है। सी सेवन ये है आपका और एच थ्री ये है। मैंने बताया ना आपको सम करना हो तो आप क्या करते हैं, इसके आगे लिख देते is equals to sum C seven is to H three, इन्हीं दोनों में नंबर जो होता है उसको ऐड कर देता ये। समझ में आ रहा है एक्सेल का यूज ना, जो भी करना है किसी भी नंबर को उठा के फटाफट यहाँ खाली कमांड दे दो, वो ऐड कर देगा, कुछ आपको ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। तो कितनी सेल्स हैं इसमें सी सेवन और एच थ्री में, सिर्फ दो। आगे देख लो, find the value of the following Excel expression, average ten five zero ten fifteen. तो एक्सेल एक्सप्रेशन का निकालने के लिए क्या करोगे, आपके एग्जाम में आएगा तो क्या करोगे आप, एग्जाम में तो कमांड दे नहीं दोगे। आपको मैंने बता दिया एवरेज लिखा यानी आपको एवरेज निकालना है। एवरेज का मतलब क्या होता है, सबका सम, सबका सम कर दो, ten plus five plus Zero plus ten plus fifteen upon कितने नंबर हैं, तो कितने नंबर हैं ये, one two three four five upon five. कितना हो जाएगा बताओ यहाँ से, दस पाँच पंद्रह, दस पच्चीस और पंद्रह कितना हुआ फोर्टी, तो फोर्टी बाई फाइव यानी कि आंसर कितना आ गया इसका एट। सीधे आप ये मार देना, कोई दिक्कत है यहाँ पे। अब यही मैं इसी में कह देती find the value of the following Excel expression और यहाँ लिख देती सम, तो क्या कर देते आप, सिंपल इसका सम कर देते, आंसर क्या आ जाता, फोर्टी आ जाता। मैं कहती यहाँ पे कि find the value of following Excel expression और क्या दे देती यहाँ पे मैक्स, तो मैक्स लिख देती तो क्या आंसर आ जाता फिफ्टीन, मिन लिख देती तो क्या आंसर आ जाता जीरो। ये सारे नंबर लिखे होते तो आप क्या कर देते आंसर जीरो। समझ में आ रही मेरी बात ना, कैसे क्वेश्चन अगर आएगा तो भी आप आराम से जो लिखा है कमांड वो कमांड के हिसाब से आंसर दे देना। कुल सेल्स की संख्या इलेवेंथ रो और सेवेंथ कॉलम की कितनी होगी बताओ। इलेवेंथ रो यानी कि आपको पता है रो कौन से होते हैं, ये वाले, तो ये पूरी इलेवेंथ रो हो गई और आपकी सेवन कॉलम, ठीक है, सेवन कॉलम की आपकी पूछ रहे हैं कितनी सेल्स होंगी, तो इसका क्या होगा सिंपल आपका इलेवन इंटू सेवन यानी कि सेवेंटी सेवन, इलेवन इंटू सेवन जो भी यहाँ पे पूछा जाए इस तरह के क्वेश्चन में आपसे कितना भी रो आपसे कहते हैं फिफ्टींथ रो और एटीन्थ कॉलम दोनों को मल्टीप्लाई करके बता देना सेल्स कितने होंगे। समझ में आ रही है बात? जो भी रो और कॉलम पूछेंगे उनको खाली मल्टीप्लाई करोगे आंसर पता चल जाएगा सेल्स की कुल संख्या कितनी होगी। एक और देख लो, वो है आपका total number of cells in the range of, देखो यहाँ क्या टर्म आ गया, रेंज में पूछी जा रही बात, in the range of F four to P ten, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कितना होगा रेंज, बताओ रेंज पूछ रहा है, रेंज में पूछ रहा है कि पूरी सेल्स कितनी होंगी। तो पहले क्या कर लो, एफ क्या है और पी क्या है बताना मुझे, एफ और पी आपके कॉलम है, तो बताओ जरा एफ से लेकर पी तक में कितना आया distance, F G H I J K L M N O P, यानी ये कितने हैं आपके, ये आपके इलेवन कॉलम्स हैं, ठीक है। फोर से लेकर टेन तक में रो कितनी आई बताओ, four five six seven eight nine ten, कितने आए, सेवन रोज आ गए। तो यानी कि रेंज कितनी हो जाएगी, रेंज में सेल्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ, रेंज सेल्स कितना हो जाएगा इलेवन इंटू सेवन यानी कि सेवेंटी सेवन, इसका भी आंसर होगा। आ रही बात समझ में? मैं कुछ भी दे दूं, मैं इजी सा देती हूँ। मान लो कह दूं आपसे range of A one is to B three, तो बताओ इसकी रेंज क्या होगी। पहले ए से बी कितना है बताओ, ए से बी कितना है, दो है आपका, और वन से थ्री कितना है, ये भी आपका वन टू थ्री, ये थ्री है आपका, तो इसका कितना आ जाएगा बताओ रेंज, थ्री इंटू टू यानी कि कितना आ जाएगा सिक्स।
रेंज कितनी हो जाएगी? रेंज जो सेल्स की वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी? नंबर ऑफ सेल्स सिक्स। अगर रेंज पूछा जाए तब ऐसे निकालना। समझ में आ रही है बात ना मेरी? नहीं समझ में आ रही तो कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी मैं कोशिश ये कर रही हूँ कि आपको एक की जगह दो तीन समझा के उदाहरण देने की कोशिश कर रही हूँ। ठीक, चलो आगे हम लोग बढ़ लेते हैं फटाफट से, जहां तक हमने कर लिया ये मैंने बता दिया। चलो मर्ज सेल क्या है बता दूं आपको। देखो मर्ज कई बार करते हैं सेल्स को हम। मर्ज सेल्स करने से क्या होता है, देखो इसका उपयोग हम कब करते हैं, एक से मर्ज का मतलब होता है एक से ज्यादा लोगों को मिलाना। एक से ज्यादा जब भी आप लोगों को मिलाते हो उसे बोलते हैं मर्ज करना। तो यहां पर भी हम एक्सेल में क्या करते हैं, हम क्या करते हैं उन सभी लोगों को, सभी जो भी चीज आपको मर्ज करनी, मान लो ये पूरा ये कॉलम है आपका वन और ये कॉलम है आपका टू, इन दोनों को क्या करना है, मर्ज करना। तो आप क्या करोगे, मर्ज कर दोगे एम वन और एम टू को और एक आपका कॉलम आ जाएगा। समझ में आ रहा है? वो ऑप्शन होता है, मर्ज में कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ऊपर आपको दिखता है मर्ज का ऑप्शन होता है, मर्ज वहां सीधे क्लिक करना, मर्ज हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अपने उसे सेलेक्ट कर लेना बस, ठीक है। बस आपको क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है, अपना जो माउस होगा उसे सेलेक्ट कर देना जहां तक भी आपको मर्ज करना है। तीन चार पांच रो, जितनी भी रो कॉलम मर्ज करना है उसको सेलेक्ट करके मर्ज ऑप्शन पे जाना, क्लिक हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा, ठीक है। चलो आगे देख लो। वर्कशीट मैंने आपको बता दिया, स्प्रेडशीट को ही वर्कशीट कहते हैं, जिसपे आप काम करते हो उसी को वर्कशीट कहते हैं, ठीक है। कुछ भी इसमें डेटा को आप लिख लेते हो, मैंने बता ही दिया कैसे डेटा लिखते हो आप इसमें। आप इसमें अपने एम्प्लॉय की पूरी डिटेल, उनकी सैलरीज वगैरह लिख सकते हो, कितनी मैक्सिमम सैलरी मिलती है, कितनी मिनिमम मिलती है, कितना उनका इनकम टैक्स कितना है, क्या है, सब चीज़ों का पूरा आप एक्सेल में रख के चीज़ें आप अपनी रख सकते हो। और एक्सेल में ही जनरली आपको कोई भी जो डेटा ऐसा वाला कैलकुलेशन वाला रखना होता है, सेव करना होता है फ्यूचर के लिए, आपको किस समय तुरंत शॉर्ट करना होता है, उसमें से शॉर्टिंग भी बताऊंगी आपको, तो आप वहां पे हमेशा एक्सेल का ही यूज करते हो, ठीक है। आगे देख लो दोस्तों, एमएस एक्सेल में मैंने बता दिया आपको, ऐसे फॉर्मूला जो है वो हमेशा इक्वल्स के साइन के बाद ही होता है। जैसे कि अगर आपको ऐड करना है ए वन, बी वन और सी वन, तो आप कैसे लिखोगे, equals A one plus B one plus C one, ऐसे नहीं लिखोगे, आपको पता है मैंने बताया कैसे लिखोगे, equals sum A one B one और सी वन, ठीक है। चलो आगे देख लो, एमएस एक्सेल फंक्शन के प्रकार। फंक्शन क्योंकि आपके पास पिछली बार आया था क्लीन अप, क्लीन फंक्शन पूछा गया था, इसलिए मैंने आपको फंक्शन सारे बता दिए। लॉजिकल फंक्शन में दोस्तों लॉजिकल सारी चीजें होती, जैसे कि आपका नेस्टेड लूप चलता है, इफ वाला होता है। इफ का मतलब ऐसे आपको कोई, आप कोई भी आ, काम कर रहे हो तो वहां आप सोचते हो कि मान लो ऐसा हो कि मैं इतना एम्प्लॉयज को इतना पैसा दे रहा हूं, अगर मेरी इतना पैसा बढ़ा दूं तो कब मुझे नुकसान होना शुरू हो जाएगा। तो आप उसके लिए क्या करते हो, अपने उसमें कमांड दे देते हो इफ का। If salary इसकी सात हजार से ऊपर हो गई, सत्तर हजार से ऊपर हो गई, तो इस, ये अपने आप वापस रिवर्ट हो जाएगा, मतलब आपको पता चल जाएगा कि अच्छा अब मैं लॉस में जा रहा हूँ, तो वहां पे आप if command use करते हो। ऐसे ही और भी आप पे कई कमांड हैं वो आपके लॉजिकल फंक्शन में आते हैं, ठीक है, लॉजिकल, लॉजिक वाली चीजें होंगी। फिर आपका एक डेटाबेस फंक्शन होता है, टेक्स्ट फंक्शन होता है। टेक्स्ट फंक्शन में भी बोल्ड वगैरह आपके जो भी इटैलिक्स जो भी चीजें हैं वो आपकी आती हैं। फाइनेंशियल फंक्शन में कुछ आपके टर्म्स हैं फाइनेंस से related. Date and time function तो डेट और टाइम ही बताता है। लुकअप, लुकअप इंपॉर्टेंट है। लुकअप में देखो दो होते हैं आपका, एक आपका होता है एचएलपी यानी कि हॉरिजॉन्टल लुकअप, एक होता है आपका वर्टिकल लुकअप। हॉरिजॉन्टल लुकअप में क्या करते हो आप, हॉरिजॉन्टली देखते हो। लुकअप का मतलब क्या होता है, लुक मतलब क्या होता है, देखना। तो लुकअप मतलब आपको देखना हो, रेफरेंस रखना हो किसी का, तो आप उसको लुकअप में सर्च करते हो कि ये वाली चीज मैंने पहले से लिख तो नहीं रखी है, इस आदमी का डेटा पहले से तो नहीं है। तो हॉरिजॉन्टल में सर्च करना है तो एचएलपी करते हैं, वर्टिकल में सर्च करता है तो वीएलपी लिखते हैं, ठीक है। मैथ एंड ट्रिग्नोमेट्री के फंक्शन भी होते हैं, इसीलिए बोल रही हूँ इस क्लास को करने के बाद अगर आपके पास कंप्यूटर हो तो ठीक है, नहीं है तो एक्सेल शीट अपने गूगल पे सर्च करके एक बार देख जरूर लेना, ऊपर प्रॉपरली आपको सारे फंक्शन सारी चीजें आपको दिख जाएंगी, इसलिए देख जरूर लेना। आगे देख लो सॉर्टिंग क्या होता है। सॉर्टिंग भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो आप माइक्रोसॉफ्ट में एक्सेल में अक्सर यूज करते हो। सॉर्टिंग क्या होता है, एक तरह से क्रमबद्ध करना, या फिर हम क्या करते हैं डेटा को एक ऑर्डर में अरेंज कर लेते हैं। ऑर्डर आपको पता है दो ही तरह से अरेंज होता है, या तो असेंडिंग, असेंडिंग का मतलब क्या होता है, घटने से बढ़ते हुए क्रम में, है ना, बढ़ते हुए क्रम में, और या फिर क्या होता है डिसेंडिंग। डिसेंडिंग मतलब क्या होता है, घटते हुए क्रम में। तो ये हम कब यूज करते हैं, मान लो हमें अपने क्लास के बच्चों का क्या करना है, क्लास के बच्चों में पता करना है सबसे ज्यादा नंबर किसके आए, फर्स्ट कौन आया, सेकंड कौन आया। तो क्या किया आपने, 70 बच्चे हैं आपके पास, उन सबके मार्क्स लिखे हुए हैं जिसका आपने सम निकाल रखा है। आप खाली क्या करोगे, शॉर्ट कमांड दे दो, चाहे असेंडिंग या डिसेंडिंग, वो अपने आप ऑटोमेटिकली क्या करेगा, अरेंज कर देगा। अगर आप डिसेंडिंग कर दोगे सबसे नंबर 1 पे जो आएगा वो बच्चा क्या होगा, आपकी क्लास का हाईएस्ट स्कोरर होगा। तो सॉर्टिंग समझ में आ गई। डेटा को ये एक प्रॉपर आपके फॉलोइंग ऑर्डर में जो आप बोलोगे असेंडिंग या डिसेंडिंग, उस ऑर्डर में क्या करता है, आपको अरेंज कर देता है। ये जैसे किस ऑर्डर में है, असेंडिंग में है, बढ़ते हुए क्रम में है, 1 2 3 4 5 6, ये आपकी क्या है, सॉर्टिंग है। ये सारे आपके कमांड है जो यूज होते हैं एग्जाम में। आगे देख लो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया है, जो सिर्फ आया उतना बताने जा रही हूँ। बाकी ये देखो पीडीएफ आपकी एनसीईआरटी से ली गई है, तो एनसीईआरटी से चाहो तो आप, अ, रिफर भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। एनसीईआरटी आपको मिल भी जाएगी गूगल पे, हर जगह आप कहीं भी सर्च करोगे एनसीईआरटी की पीडीएफ मिल जाती है। एनसीईआरटी सबसे ऑथेंटिक होती है, मैं हर चीज जनरली एनसीईआरटी से पढ़ती हूँ और वहीं से आपको रिकमेंड भी करती हूँ। तो देखो मैं आपको बता दूं, सेल एड्रेस मैंने आपको बता दिया, जी एट क्या होगा, एट्थ रो और जी कॉलम से होगा, ठीक है। अब हम बता दें आपको रेंजेस में दो चीजें होती हैं, एक आपकी दोस्तों होती है रिलेटिव सेल रेफरेंस जो होती है वो क्या होती है, रिलेटिव होती है। रिलेटिव अगर होती है इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, दो चीजें इसमें भी हैं, रिलेटिव में भी दो चीजें हैं। एक आपका एब्सोल्यूट रेफरेंस है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस, दूसरा आपका मिक्स्ड रेफरेंस है।
एब्सोल्यूट में क्या होता है दोस्तों, एब्सोल्यूट में देखो मैंने लिखा है ना, यहाँ पे क्या लिखा है, डॉलर सी, जैसे मान लो ये सी फोर है आपका, सी फोर का मतलब क्या हुआ, सी आपका कॉलम, फोर्थ आपका रो। और अगर ऐसे लिखा है डॉलर सी डॉलर फोर, ये क्या है आपकी एब्सोल्यूट है। इसलिए बता रही हूँ एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, ऐसे लिखा रहेगा और पूछा जाएगा ये कौन सा रेफरेंस सेल है, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस है, मिक्स्ड सेल रेफरेंस है, रिलेटिव सेल रेफरेंस है, तो आपको पता होना चाहिए। मैं बता दूं यहाँ पे आपको, एब्सोल्यूट सेल रेफरेंस में हमेशा ऐसे लिखा जाता है। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब ये होता है ये पूरी रो और कॉलम दोनों क्या है, फिक्स रहेंगी, इसे आप चेंज नहीं कर सकते हो। आप कुछ भी करो, आप क्या करो, खाली डॉलर सी डॉलर फोर एक बार एंटर कर दोगे तो ये पूरी वैल्यू आपकी कभी भी चेंज नहीं होगी। आप सॉर्टिंग करो, आप कुछ भी करते रहो, ये वैल्यू फिक्स हो जाएंगी। तो ये क्या है आपकी एब्सोल्यूट है, ठीक है। जब पूरी फिक्स होगी आपकी ये चीज तो। मिक्स्ड क्या होता है? मिक्स्ड का मतलब होता है दोस्तों या तो रो या तो कॉलम, किसी एक चीज को आप फिक्स रखना चाह रहे हो। तो दो तरह से लिख सकते हैं। हमने लिखा डॉलर सी फोर, यानी कि आप क्या है, आप सी कॉलम को फिक्स रखना चाहते हो, या फिर आप क्या लिख सकते हो, डॉलर, सॉरी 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 गलत लिख दिया, दूसरी जगह लिख रही हूँ, या फिर आप लिखो सी डॉलर फोर, यानी कि आप फोर्थ रो को चेंज नहीं करना चाहते हो। समझ आ गई? दो तरह से इसको आप लिख सकते हो। डॉलर सी फोर यानी कि आप सी जो आपका कॉलम है उसको फिक्स रखना चाहते हो, सी डॉलर फोर यानी कि आप फोर्थ वाली अपनी रो को वो रखना चाहते हो, फिक्स रखना चाहते हो। तो ये आप अच्छे से देख लो, कई बार एग्जाम में आपसे दिया जाता है, पूछ ऐसे दे दिया जाए डॉलर एट ए, ये तो मैंने गलत लिख दिया, डॉलर ए एट, तो पूछा जाए ये कौन सी रेफरेंस सेल है आपकी, बताओ आप मुझे, ये मिक्स्ड है, एब्सोल्यूट है, रिलेटिव है, तो कौन सी है ये आपकी मिक्स्ड है। समझ में आ गई मेरी बात? अच्छे समझ में आ गई? इसमें क्यों? क्योंकि इसमें एक ही चीज को फिक्स रखना चाहते हैं, चाहे कॉलम चाहे रो। एब्सोल्यूट में क्या होता है, दोनों को आप फिक्स रखना चाहते हो, कॉलम को भी और रो को भी। क्लियर हो गई सारी चीजें? और कोई क्वेरी है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। जितनी इंपॉर्टेंट चीजें थी मैंने आपको करा दी। अब एक्सेल में इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा। कल हम लोग जब एक्सेल के क्वेश्चन करेंगे तो मुझे उम्मीद है आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा चीजें। अगर चैनल पर नए होगे सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर बताया करो, उससे मोटिवेशन मिलता है। धन्यवाद।